हलो दोस्तों, वेलकम आई यूटूब चैनल, एयर कंडिशन का काम सिखने के लिए ये चैनल बहुत ही मुफीद और फाइदेमन्द है, एसप्रेसली नए एसी टेक्निशन के लिए, ये चैनल एसी के काम को बहुत ही सरल और बहुत आसान ट्रिक और टिप्स के साथ ट्रैक्ट मा यूटूब चैनल, HVACM, बड़ा यूसफुल वीडियो है, इसप्रेसली नए लड़कों के लिए, नए एसी टेक्निशन के लिए, एक साइट में कम्प्लेइन था कि रूम ठंडा नहीं हो रहा है, जैसा रूम ठंडा होना चाहिए, नहीं ठंडा हो रहा है, रूम तंप् नहीं कर रहे है, रेड वाला कर रहे है, तो कि लो साइट में थादा कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए हम लोग हाई साइट का इस्तमाल कर रहा है, तो जब सेक्शन प्रेसर चेक कर रहे हो तो 100 टू 105 है, तो गैस कम होने का मतलब है कि जब भी कभी गैस को तॉप आप करना सेक्शन प्रेसर चेक करने के बाद, एसी को चालू होने के बाद, सेक्शन प्रेसर और डिस्चार्ज प्रेसर दोनों को चेक करना चाहिए, और तीनों को चेक करने के बाद, आपको सेक्शन प्रेसर से ही मालूम चल लगा है कि सिस्टम में गैस कम है, जादा होगा तो, लेक में एकदम रिटन नहीं है लेकि उस तरह से ही जिसम होना चाहिए तो गैस काम होने का कंफर्म यह मतलब है कि सिस्टम में लिख है अलिक वहां से वह कैप के पास माइनर से लिख था वो कैप को हो फुली ठाइट नहीं किया है जिस तकन ने में पहले काम के तो उसको टाइट करके उसको यह कर ले ना चाहिए तो कभी भी जब लिख हो डाउट हो तो सबसे पहले स्टैंडिंग प्रेशर सेृ्टdrum अच्छे яр utility न है कर रहेगा दिपेंड करता है रूम और ambient temperature पर डिपेंट करेगा वो, उसके हिसाब से वो कमबेसी होगा, इसका section pressure 115 से लेकि आपका 140 तक रहेगा, वो भी डिपेंट करता है room temperature और ambient temperature पर, अगर room temperature ज्यादा होगा तो section आपका बढ़ेगा, जब room temperature decrease होगा, तो section भी आपका धीरे धीरे 115 ए 120 तक आ जाएगा, इसका discharge pressure 450 से लेकि 520 तक रहता है, डिपेंट करता है वो room temperature और ambient temperature के उपर, room temperature जब भी ज्यादा होगा, तो आपका pressure discharge और section बढ़ेगा, ज़ादा होगा, ज़ादा दिखाएगा, शोग करेगा, जब वो धीरे धीरे temperature जब वो maintain करने लगेगा, तो फिर वो धीरे धीरे वो अपन normal pressure में आ जाएगा, जैसे मालो 140 दिखा रहा तो फिर आपको वो 120 दिखाएगा, जब वो room सही ठंडा हो जाएगा तक, इसका जो boiling point है, minus 51.4 centigrade है, इसका chemical formula है, HFC है, 410 जो gas है, वो दो gas को मिला के बनाया गया है, तो उसमें जो है, वो आपका R32 है और 125 है, यह दोनो gas को मिला के आपका 410 बनाया गया है,